हलो, गूड मॉनिंग दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, बेस ट्उब की और एम्प्लिफाइर की, जो मैंने बेस ट्उब लिया है, वो JBL का है, 12-Handit-T और जो मैंने एम्प्लिफाइर लिया है, वी 12 का लिया है, काफी एकनॉमिकल एम्प्लिफाइर माना जाता है ऐसे, दूसरे amplifier जो Sony वगरे के हैं या पी JBL के हैं काफी महेंग है और जो sound में बहुत ज़दा difference नहीं है और मैंने इस amplifier को JBL की amplifier से compare किया था, test किया था तो उसका जो outcome था वो भी मैं आपको end पे share करूँगा और ये काश्मीरी gate का car market है, मैंने जो JBL के base tube लिये थे जो price है Amazon पे 56 या 5700 का है, अगर इसी market में और shop पे आप check करोगे तो वो आपको करीब 53 या 5000 का मिलेगा और अगर आप इस shop पे जाते हैं, डीटील की shop है, जो भी डैली के जितने भी लोग है यहां से ले जाते हैं, और यहां के जो इवन कश्मीरी gate की जो लोकल वाले वो यहां से उठाते हैं तो यहां पर price का काफी difference है, 4300 का मुझे मिल गया था, जो base tube है और जो amplifier है मुझे 3000 रुपे का पड़ा था, शायद market में, amplifier में ज़्यदा difference नहीं है, 3.500 तक का होगा लेकिन जो base tube है, उसमें काफी margin मिल गया था, 4300 का, तो यह मैंने लगवा लिया था यहां से और जो base tube का price है, मैंने कम से कम 5-6 दुकानों पर पता किया था हर जगा 200 या 300 रुपे का अंतर था, लेकिन 5000 जार से नीचे कहीं भी नहीं था तेकि यहां पर मुझे reasonable price पर मिल गया था और जो यहां अभी देख पा रहे हो, यह JBL का base tube है, 1200 T और इसका sound भी काफी अच्छा है, जो मैंने recording की है sound वगरा यह phone से की है, आपको headphone शायद लगाना पड़े, लेकिन फिर भी quality अतनी अच्छी नहीं आई है जो यह wire का kit है, यह 400 रुपे का आपको मिल जाएगा, यहां पर retail price है market में मेरे खाल से 7-800 रुपे इसका लगता है इसमें जितने भी wire होते हैं आपके battery से लेके और speaker के सब wire इसी packet में आपको मिल जाएगा और यह सामने कड़े हैं, यह हमारे technician है, यह install करेंगे इनसे बात हुई थी 500 रुपे बोला था installation के लिए लेकिन फाइनली 400 रुपे में बात होगी थी और यह जो JBL का base tube है, जैसे आप वीडियो पे देख पा रहे हैं मुझे थोड़ा doubtful था क्योंकि यहां पे जो local market में Maxell जो brand है उसका base tube मिल ला था यह जैसे कि JBL का मुझे 4300 रुपडा Maxell का शायद मुझे 22-2300 मिल जाता लेकिन मुझे जो technician ने बताया कि sound में बिल्को difference होगा Maxell base tube है बच जाता है लेकिन JBL की तरह quality नहीं होगी तो finally थोड़ा बच जादा पैसा देने के बाद में JBL ही लिया और यहां पे देख पा रहे हैं बैटरी से connection जाएगा अंदर amplifier के लिए और यहां पे एक fuse भी install होता जैसे हैं वीडियो पे देख पा रहे हैं ताकि अगर कुछ short circuit है कुछ हो तो fuse पहले उड़ेगा बैटरी या फे car के जो equipment में कोई problem नहीं होगी चले installation देख लेता है और जो base tube और amplifier लगाने का मेरा एक छोटा सा reason था क्योंकि हम पांच दिन काम करें पूरी week में और दो दिन हमें weekend मिलता है एक दिन घर में गुजड़ जाता है और जो एक दिन मिलता है मेरा जो schedule है मैं गाड़ी लेके बहार निकलता हूँ कम से कम दो तीन घंटे कर ले चोटे मुटे राइट पर चला जाता हूँ तो music थोड़ा loud सुन लेता हूँ ताकि उससे थोड़ा relaxation हो जाता है और frustration थोड़ी सी दूर हो जाती है ताकि Monday को जब दोबारा आप काम पे जाओ तो आप थोड़ा relax होके जाओ इंस्टलेशन देख लेता है यहाँ पे सिफ जो गाड़ी के बगल में earthing के लिए एक screw लगाया गया था हलका सा hole हुआ है उसके लिए जो wiring है same wiring है जब आप music सिस्टम लगाते है अपने गाड़ी पे तो जो wiring होती है वही wiring दोबारे rewiring करनी पड़ी थी मुझे क्योंकि मैंने जो speaker HR वो मैंने amplifier के through लगाये थे और इसमें अंतर है अगर आप अपना जो speaker है पहले का अगर वो आप stereo में लगाए जाते है जो कि आपको surround sound चीए तो speaker को आप stereo पे लगा सकते हैं और जो ये buffer वगरा है वो आप दूसरे slot पे लगा सकते हैं जहाँ पे सिब buffer बजेगा और जो गाने का speaker पे है वो stereo sound surround sound आएगा लेकिन आप याद रुखेगा कि जैसे आप amplifier लगाते हैं single amplifier में 4 channel अलग अलग नहीं बसते हैं क्योंकि कम से कम left के दो जो channel होते हैं speaker उसको common किया जाता है और right के जो दो speaker होते हैं उसको common किया जाता है और जो तीसरा channel होता है bridge करके वो आपके base tube पे लगाए जाता है और finally installation यहाँ पे हो चुका है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कार में base tube लगाने पात कितनी जगा बच जाती है आपके पास left right में थोड़ी से जगा है और यहाँ पे थोड़ी से जगा आपको मिल जाती है उसका sound output है up to the mark है चले देखते हैं यह कैसा sound करता है और घर प्याने पर amplifier को मैंने दुबारा से खुछ से सेट किया था मैं आपको दिखाना जाता हूँ यह volume अभी 16 पे है और sound काफी loud है सिर्फ 16 पे और अगर आप कम sound पे भी सुनते हैं यह काफी classy का हवा जाए so it is value for money मेर है H 병 है हो जग कई दान इसे बाती पहार आउनल रिमा इयुक्स मेर है और मेर है मेर है है जढ के है फोन पर रिकॉर्डिंग की वज़े से आपको आवाज शायद थोड़े डिस्टॉट हो रही होगी लेकिन रियल में आवाज बिलकुल भी डिस्टॉट नहीं होती इसको एम्प्लिफायर को सेट करने के बाद 16 से उपर, 18 से उपर रॉप जानी सकते हैं बहुत लाओड हो जाता है उसके बाद भी आवाज बिलकुल नहीं पड़ती तो 8000 रिपे में जो पूरा सेटिंग है एम्प्लिफायर, बेस्टॉप, सब कुछ आमी इस वैली फो मनी काफी अच्छा है और मेरे दिमाँ में जो थोड़ा सा डाउट था कि जो V12 के मैंने अम्प्लिफायर लिया है 3000 के कि साउंड में क्या ज़्यादा डिफरेंस होगा तो मेरे फ्रेंड के पास JBL का जो 4 चैनल का अम्प्लिफायर पड़ा था उसको मैंने लगा के देखा तो believe me 19-20 का अंतर है यह जो 7000 का JBL का है और वो 3000 का तो बहुत ज़ादा डिफरेंस नहीं है So V12 is the best And finally अगर यह वीडियो आपको पसंद आयो तो please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा And thank you very much for your support Until my next video Take care yourself, be polite, be humble Bye-bye, goodnight